बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम है आपका मेरे किचन में। तो आज हम बनाएंगे सर्दियों के स्पेशल methi ke laddu। ये methi ke laddu कमर दर्द को दूर करते हैं और आपके हड्डियों को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देता है। घुटनों के और संधि के दर्द को भी ये अच्छा कर देता है और साथ ही में आपकी इम्यूनिटी को भी ये स्ट्रॉन्ग कर देता है। और डिलीवरी के बाद बनी हुई हर एक नई माँ को 40 दिनों के अंदर ही 2 से 3 किलो ये लड्डू जरूर से खाने चाहिए, क्योंकि नई बनी हुई माँ के लिए ये बहुत ही गुणकारी लड्डू है। और ये methi ke laddu बनाने का ये बिल्कुल ओरिजिनल और देसी तरीका है, तो रेसिपी को आप ज़रूर से देखिए। पूरे साल भर हमें बीमारियों से दूर रखे ऐसे methi ke laddu बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम गूंद ले लिया है और ये बावड़ का गूंद है जो हर एक किराना शॉप पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो हमें गूंद को तलना है, इसलिए गूंद के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने गूंद को ऐसे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। तो अब हम गूंद को तलेंगे। हम एक कढ़ाई में 3 से 4 बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे और एक साथ ही हम इसमें सारा गूंद डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे भून के फुला लेंगे। गूंद के छोटे टुकड़े कर लिए हैं, इसलिए बहुत ही जल्द तल के फूल जाएगा। तो देखिए हमारा गूंद तल के फूल गया है, तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम 250 ग्राम सूखे नारियल को बड़े वाले ग्रेटर में इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे और इसे हम कढ़ाई में ड्राई ही सेक लेंगे, यानी कि घी डाले बिना ही हमें इसे सेकना है। और मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से गोल्डन हो जाए वहाँ तक हम इसे सेक लेंगे। अब गैस बंद करके हम इसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब फिर से हम कढ़ाई में 4 बड़े चम्मच घी डालेंगे और साथ ही में 3 बड़े चम्मच जितना तिल का तेल डालेंगे। तिल के तेल की तासीर गर्म होती है, इसलिए ठंड के सीज़न में इसे आपके ज़रूर से लेना चाहिए। और अगर आपको सिर्फ घी में ही methi ke laddu बनाने हैं तो तिल के तेल को आप स्किप कर सकते हैं। अब हम घी में 300 ग्राम उड़द का कुरकुरा आटा डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे भून लेंगे। अच्छे से हम इसे हिला लेंगे। इसमें थोड़ी घी की ज़रूरत लग रही है, इसलिए फिर से हम 2 से 3 चम्मच भर के घी डालेंगे। और अब हम इसे मीडियम टू स्लो फ्लेम पे आटा हमारा अच्छे से फूल जाए वहाँ तक भूनेंगे। उड़द हमारे बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ये हमारे हड्डियों को मजबूत बनाता है और इसमें आयरन की मात्रा बहुत ही अच्छी होती है और बॉडी को ये बहुत ही ताकत देता है। एज बढ़ने के साथ बॉडी में बहुत ही कमजोरी आती जाती है और इसलिए ज़्यादातर लोगों को गठिया का दर्द और घुटनों का दर्द की शिकायत रहती है। और बॉडी में कोई कोई जगह पे सूजन आनी, कमर दर्द होना, तो ऐसी छोटी-छोटी बीमारियों के लिए उड़द बहुत ही फायदेमंद होता है। इसलिए उड़द या तो उड़द की दाल या तो फिर उड़द का आटा सर्दियों के सीज़न में हमें ज़रूर से खाना चाहिए।
तो उड़द
उड़द का आटा हमारा बहुत ही अच्छे से भून के फूल गया है और कलर भी इसका गोल्डन ब्राउन हो गया है। और इसे स्लो फ्लेम पे भूनते भूनते मुझे 12 से 15 मिनट लग गई है और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो चलिए अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और एक बड़े से बाउल में सारा उड़द का आटा हम निकाल लेंगे। तो सारा भुना हुआ आटा मैंने ये बाउल में निकाल लिया है। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई में 4 से 5 बड़े चम्मच घी ले लिया था, फिर उसमें 300 ग्राम गुड़ काट के डाल दिया है।
अब हम इसे स्लो फ्लेम पे ऐसे हिलाते हिलाते गुड़ को अच्छे से पिघाल लेंगे। और याद रखें कि गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल स्लो ही रखनी है, क्योंकि फास्ट गैस के ऊपर गुड़ अगर कड़क हो जाएगा तो हमारे मेथी के लड्डू बहुत ही सख्त हो जाएंगे और सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो देखिए हमारा गुड़ अच्छे से पिघल गया है और इसमें बुलबुले भी हो रहे हैं। तब हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम मेथी का कुरकुरा आटा डालेंगे, पचास ग्राम सिंगोड़े का आटा और पचास ग्राम सूंठ पाउडर डालेंगे, पचास ग्राम गंठोड़ा पाउडर और पचास ग्राम काटलू पाउडर डालेंगे। ये सारे मसाले आपको किराना शॉप पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। अब हम इसमें पचास ग्राम खसखस डालेंगे, सौ ग्राम काजू को बारीक चॉप करके डालेंगे, सौ ग्राम बादाम को भी बारीक चॉप करके डालेंगे। और अगर आप चाहो तो काजू और बादाम का पाउडर बना के भी डाल सकते हैं। एक जायफल का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल स्लो ही रखना है। इसमें हमने जितने भी पाउडर मसाले डाले वो हमारी बॉडी को बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। सूंठ पाउडर बॉडी को गर्माहट देता है, गंठोड़ा पाउडर बीमारियों के सामने लड़ता है और काटलू पाउडर से संधि का दर्द, कमर दर्द और बॉडी की छोटी मोटी बीमारियों को दूर करता है और बॉडी को गर्माहट भी देता है। और डिलीवरी के बाद नई बनी हुई माँ को बहुत ही कमजोरी आ जाती है, तो ये मेथी के लड्डू डिलीवरी के बाद चालीस दिनों के अंदर न्यू मदर को दो से तीन किलो ये लड्डू ज़रूर से खाने चाहिए। और आज की जनरेशन सर्दियों का ये सबसे अच्छा वसाना मेथी पाक या तो मेथी के लड्डू खाने से दूर रहते हैं, क्योंकि फास्ट फूड खाने की लाइफ में इन्हें ये खाना पसंद नहीं आता है। पर इस तरीके से आप मेथी के लड्डू बनाएंगे तो छोटे बच्चों से लेके आज की नई जनरेशन को पसंद आए ऐसे ये लड्डू बनते हैं और इन्हें ये ज़रूर से खिलाना चाहिए, क्योंकि पूरे साल हमें ये लड्डू बीमारियों से दूर रखता है। तो सारे मसाले डाले बाद इसे हमें सिर्फ डेढ़ से दो मिनट ही भुनना है, नहीं तो फिर ये बहुत ही ज़्यादा कड़क हो जाएगा। अब हम इसे भुने हुए उड़द के आटे के ऊपर डाल देंगे। अब हमने जो गूंद को तल लिया था उसे हाथ से ही ऐसे थोड़ा बड़ा-बड़ा तोड़ के इसे भी हम इसमें डाल देंगे। साथ ही में सूखा नारियल भी डाल देंगे। और अब सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये ऐसा गर्म हो तभी इसे मिक्स करना है, क्योंकि ये अगर ठंडा हो गया तो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। ये मेथी के लड्डू ठंड में हमारी सेहत को बहुत ही अच्छा रखता है और हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि मेथी के लड्डू सबको ज़रूर से खाने चाहिए और घर के हर एक सदस्य को भी खिलाना चाहिए। और अगर आप इस तरीके से मेथी के लड्डू बनाएंगे तो घर में छोटे से लेके बड़े सभी को ये लड्डू बहुत ही पसंद आएंगे। तो अच्छे से इसे मिक्स करके इस तरीके से दबा दबा के इसके लड्डू बना लेने हैं और ये ऐसा थोड़ा गुनगुना गर्म हो तभी हमें इसके मेथी के लड्डू बना लेने हैं।
तो अच्छे से इसे इस तरीके से दबा दबा के लड्डू बनाने हैं। और लड्डू बनाते बनाते हमारे हाथों में कितना घी आ रहा है वो भी दिख रहा है, यानी कि मेथी के लड्डू हमारे बहुत ही अच्छे सॉफ्ट भी बने हैं। तो बस इसी तरीके से हम हमारे सारे लड्डू बना लेंगे। अगर आपको इस तरीके से लड्डू नहीं बनाना हो तो घी से ग्रीस करी हुई प्लेट में इसे अच्छे से दबा के सेट कर लीजिए और उसके बाद इसे पीस में कट कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारे सारे मेथी के लड्डू बनके तैयार हो गए हैं। तो ये मेथी के लड्डू को एयरटाइट डब्बे में आप एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं। मेथी के लड्डू बनाने का तरीका सबका अलग-अलग होता है। बहुत से लोग इसमें गेहूं का आटा और बेसन को भी सेक के डालते हैं, पर मेरे घर में इस तरीके से अकेला उड़द का आटा डाल के ही मेथी के लड्डू बनते हैं। इसलिए एक ही वसाने में आपको उड़द पाक और मेथी पाक दोनों के ही फ़ायदे मिल जाते हैं। तो बस ये मेथी के लड्डू खा के सेहत को अच्छी रखो और बीमारियों से दूर रहो। तो आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो मेरे चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैप्पी कुकिंग।